नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सिपाही हवलदारों का आंदोलन स्थगित। Jharkhand विधानसभा में शुक्रवार को Jharkhand बजट सत्र के दौरान Jharkhand पुलिस मेंस एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलने पहुंचे। इसके बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने एसोसिएशन को आश्वासन दिया है कि उनकी जितनी भी जायज मांगे हैं उसे सरकार शीघ्र पूरा करेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि पुलिस के जवान सरकार के अंग हैं और सरकार उनकी समस्याओं से भलीभांति अवगत है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आश्वासन के बाद सिपाही हवलदारों का आंदोलन शुक्रवार रात आठ बजे से अगले आदेश तक के लिए स्थगित हो जाएगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Jharkhand पुलिस मेंस एसोसिएशन के पदाधिकारियों के साथ बैठक कर उन्हें आश्वासन दिया है कि उनकी जितनी भी जायज मांगे हैं उसे सरकार शीघ्र पूरा करेगी। रेलवे ने आरआरबी एनटीपीसी कैंडिडेट की मांगे मानी, एक छात्र एक रिजल्ट लागू। रेलवे के नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी परीक्षा का फिर से संशोधित रिजल्ट जारी करने का ऐलान किया गया है। रेलवे ने छात्रों के ज़्यादातर मांगों को मानते हुए नई अधिसूचना जारी कर दी है। रेलवे के नए फैसले के मुताबिक आरआरबी एनटीपीसी का संशोधित रिजल्ट अप्रैल के पहले सप्ताह में जारी होगा। अधिसूचना जारी करते हुए आरआरबी ने घोषणा किया है कि एनटीपीसी स्टेज टू परीक्षा का 20 गुना ज़्यादा रिजल्ट जारी करेगा, जिसमें सभी अभ्यर्थी अलग अलग होंगे। रेल मंत्रालय की उच्च स्तरीय पाँच सदस्यीय कमेटी की रिपोर्ट के बाद रेलवे ने छात्रों को लेकर कई फैसले लिए। दो दिवसीय दौरे पर Jharkhand कांग्रेस प्रभारी पलामू और कोल्हान में करेंगे संवाद। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव एवं Jharkhand प्रभारी अविनाश पांडे दो दिवसीय प्रमंडल स्तरीय कांग्रेस पदाधिकारी प्रतिनिधि सम्मेलन संवाद में भाग लेने के लिए Ranchi पहुंच रहे हैं। बता दें, पलामू प्रमंडल में 12 मार्च व कोल्हान प्रमंडल में 13 मार्च को संवाद कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए वे आज Ranchi पहुंच रहे हैं। Jharkhand कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता राजीव रंजन प्रसाद ने बताया कि कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत 12 मार्च को पलामू प्रमंडल एवं 13 मार्च को कोल्हान प्रमंडल में प्रमंडल स्तरीय सम्मेलन में भाग लेंगे। Jharkhand में पेयजल की समस्याओं का समाधान के लिए कॉल सेंटर में करे शिकायत। Jharkhand में पेयजल एवं स्वच्छता विभाग से संबंधित सभी प्रकार की जन शिकायतों के त्वरित निष्पादन एवं मॉनिटरिंग के लिए राज्य स्तरीय वेब आधारित कॉल सेंटर का उद्घाटन पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने गुरुवार को विधानसभा स्थित कक्ष से किया। उन्होंने कहा कि कॉल सेंटर सुबह आठ बजे से लेकर रात्रि आठ बजे तक निर्बाध रूप से कार्य करेगा। Jharkhand के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने बताया कि इस कॉल सेंटर में टोल फ्री नंबर एक आठ डबल जीरो चौंतीस छप्पन पाँच जीरो दो एवं मोबाइल नंबर या व्हाट्सएप नंबर चौरानवे सत्तर सत्रह उनहत्तर जीरो एक या Jharkhand at the rate Gmail dot com एवं झारजल मोबाइल ऐप पर शिकायत दर्ज कराई जा सकेगी।
लोहरदगा के बांडी और पुतरार जंगल से 150 केन समेत कई हथियार बरामद। लोहरदगा जिला अंतर्गत बांडी और पुतरार जंगल में नक्सलियों द्वारा छुपा कर रखे हथियार को पुलिस ने बरामद किया है। नक्सलियों के खिलाफ जारी छापेमारी अभियान के तहत पुलिस को विभिन्न साइज के 150 केन के साथ कई हथियार मिले हैं। वहीं अब भी सुरक्षा बलों का सर्च ऑपरेशन जारी है। पुलिस को निशाना बनाने के लिए छुपा कर रखे गए केन समेत अन्य हथियार को लोहरदगा जिला के पेशरार थाना अंतर्गत बाडी और पुतरार के जंगल से बरामद किया है। देवघर से 15 साइबर क्रिमिनल्स गिरफ्तार। देवघर जिला अंतर्गत साइबर थाने की पुलिस ने ऑनलाइन लोन दिलाने के नाम पर ठगी करने का खुलासा किया है। इस मामले में साइबर थाने की पुलिस ने 15 साइबर क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है। साइबर थाने की पुलिस ने डीएसपी सुमित प्रसाद के नेतृत्व में देवघर के मधुपुर, सारठ, बुढ़ई क्षेत्र में छापेमारी कर 15 साइबर क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है। साइबर डीएसपी श्री प्रसाद ने बताया कि गिरफ्तार अधिकांश साइबर क्रिमिनल्स धनी ऐप के माध्यम से ऑनलाइन लोन दिलाने के नाम पर ठगी का काम करते थे। Jharkhand की पोषण सखियों के लिए सरकार की नई योजना। महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के मंत्री जोबा मांझी ने पोषण सखियों के सभी तरह के बकाया मानदेय का भुगतान मार्च माह के अंत तक कराने का भरोसा दिलाया है। शुक्रवार को विधानसभा की दूसरी पाली में शुक्रवार को महिला बाल विकास कल्याण व अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के अनुदान मांगों पर वाद विवाद के बाद सरकार के जवाब के क्रम में जोबा मांझी ने सदन में यह घोषणा की है। जोबा मांझी भाजपा विधायक नीरा यादव द्वारा लाए गए कटौती प्रस्ताव के जवाब में बोल रही थी। इस दौरान सत्ता पक्ष और विपक्ष के सदस्यों ने महिलाओं, आदिवासी हितों से जुड़ी मुद्दों को भी उठाया। Jharkhand में खेल सामग्री घोटाला की जांच कर रही एसीबी से हाई कोर्ट नाराज। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाले में खेल सामग्री और खेल गांव निर्माण में अनियमितता की जांच पूरी करने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने मामले की जांच पूरी नहीं होने पर कड़ी नाराजगी जताई है। अदालत ने कहा है कि क्यों नहीं इस मामले की जांच सीबीआई को सौंप दी जाए। अदालत ने सरकार से पूछा है कि मामले की जांच अब तक क्यों नहीं पूरी हुई। अदालत ने सरकार को एसीबी को 25 मार्च तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। पलामू उपायुक्त का निर्देश, आपसी समन्वय से जाति प्रमाण पत्र निर्गत करे। पलामू जिले के स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों का जाति प्रमाण पत्र बनवाने को लेकर बीडीओ, सीओ, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी व संबंधित स्कूल के प्रधानाध्यापक आपसी समन्वय से आवश्यक कार्रवाई करना सुनिश्चित करें। यह निर्देश पलामू जिले के उपायुक्त शशि रंजन ने दिया है। वे शुक्रवार को एनआईसी सभागार से कार्यों की ऑनलाइन समीक्षा कर रहे थे। बताया कि शीघ्र ही प्रखंडों में विशेष शिविर आयोजित कर स्कूलों में जाति प्रमाण पत्र निर्गत किया जाना है। इसका व्यापक प्रचार प्रसार करना आवश्यक है। विशेष शिविर से पूर्व संबंधित स्कूल के प्रधानाध्यापक बच्चों को जाति प्रमाण पत्र बनवाने में लगने वाले आवश्यक दस्तावेज की पूरी जानकारी लेना सुनिश्चित करेंगे।
Jharkhand में कोरोना के 80 नए केस मिले हैं, जबकि तिरासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 333 है। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या चालीस हज़ार पाँच सौ साठ है। सूक्ष्म सिंचाई विधि से खेती कर Jharkhand के किसान बचा रहे पानी। लोहरदगा जिले के कैरो प्रखंड में 60 किसान जल संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए सूक्ष्म सिंचाई विधि से सिंचाई कर रहे हैं। ड्रिप इरिगेशन के माध्यम से सिंचाई करने वाले चाल्हो, महुआरी, गोपालगंज, टाटी, उल्टी सहित अन्य गांवों के दर्जनों किसान हैं जो कि पानी की बर्बादी रोककर अपने जीविकोपार्जन के लिए कृषि कार्य कर रहे हैं। बता दें, लोहरदगा जिला कृषि विभाग के अधिकारियों द्वारा कार्यक्रम का आयोजन कर जल संरक्षण के लिए किसानों को सूक्ष्म सिंचाई विधि के तहत कृषि कार्य करने के लिए प्रेरित भी किया जा रहा है। गढ़वा जिला में जिला खनन टास्क फोर्स की बैठक, अवैध बालू पर नकेल कसने की तैयारी। गढ़वा उपायुक्त रमेश घोलप ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जिला स्तरीय खनन टास्क फोर्स की बैठक की। इसमें उन्होंने जिले में हो रहे अवैध खनन तथा उसके उठाव पर रोक लगाने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि खनन के मामलों व उस पर कार्रवाई के संदर्भ में गढ़वा जिले की छवि राज्य में असंतोषजनक है। इससे राजस्व संग्रह में भी भारी नुकसान हो रहा है। ऐसे में जिला प्रशासन अवैध खनन रोकने के लिए प्रतिबद्ध है। उपायुक्त ने कहा कि जिले में अवैध उत्खनन को रोकने के लिए यह जरूरी है कि पदाधिकारी जिले में मौजूद सभी घाटों की जानकारी रखें, साथ ही आपसी समन्वय बनाकर कार्रवाई करें। डीसी ने बताया कि जिले के घाटों को दो कैटेगरी में बांटा गया है। Jharkhand में दो बच्चे जापानीज इंसेफ्लाइटिस से संक्रमित। खतरनाक बीमारी जापानीज इंसेफ्लाइटिस जेई की जद में कटमसांडी की एक बच्ची आ गई है। बता दें, इस खबर से ग्रामीणों में दहशत का माहौल देखा जा रहा है। ज्ञात हो कि कटमसांडी प्रखंड के दो मासूम जुड़वा बच्चे में जापानीज इंसेफ्लाइटिस के लक्षण पाए जाने के उपरांत सदर विधायक मनीष जायसवाल के निर्देश पर उनके मीडिया प्रतिनिधि रंजन चौधरी ने तत्काल पहल शुरू की थी। मानव श्रृंखला बनाकर नए तंबाकू लाइसेंस का विरोध। तंबाकू के साथ खाद्य पदार्थ बेचने पर प्रतिबंध के विरोध में शुक्रवार को तंबाकू विक्रेताओं ने अरगोड़ा चौक के पास मानव श्रृंखला बनाई। लोगों ने निगम के नए लाइसेंस कानून का विरोध करते हुए सरकार से इसे वापस लेने की मांग भी की। इधर मानव श्रृंखला स्थल के पास से ही मुख्यमंत्री का काफिला भी गुजरा। इस दौरान सभी विक्रेता बैनर लेकर सड़क किनारे प्रदर्शन करते रहे। बता दें कि तंबाकू बेचने वालों को Ranchi नगर निगम ने तंबाकू वेंडिंग लाइसेंस लेने के निर्देश दे रखा है। खतियान और भाषा आंदोलन तेज, महिलाओं ने चलाया अभियान। फूलो झानो मुर्मू 1932 खतियान संगठन के बैनर तले खतियान एवं भाषा आंदोलन को लेकर गांव में जागरूकता आंदोलन चलाया जा रहा है। इस क्रम में संगठन द्वारा हिजला, रानी डीड, करहट बिल, श्री अमड़ा, जोगीडीह, सोना डंगाल, खैरानबानी गांव में बैठक कर ग्रामीणों को जागरूक किया जा रहा है। हासा भाषा और पेशा कानून एवं 1932 के खतियान आधारित स्थानीयता का समर्थन में नारेबाजी की जा रही है। संथाली को प्रथम राज्य भाषा घोषित करने, बाहरी भाषाओं को क्षेत्रीय भाषा घोषित करना बंद करने, अनुसूचित क्षेत्र में पेशा कानून लागू करने, एसपीटी सीएनटी एक्ट को सख्ती से लागू करने की मांग की जा रही है। भगवा कपड़े पहन Jharkhand विधानसभा पहुंचे बीजेपी विधायक। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव परिणाम का असर Jharkhand विधानसभा में भी शुक्रवार को देखने को मिला। बजट सत्र में शुक्रवार शामिल होने के लिए बीजेपी के सभी विधायक भगवा वस्त्र धारण कर विधानसभा पहुंचे। विधानसभा मुख्य द्वार पर जय श्री राम और हर हर महादेव के नारे लगाए। सत्ता पक्ष के मुख्य सचेतक बिरंची नारायण ने कहा कि यूपी में बुलडोजर बाबा का बुलडोजर चल गया और परिवारवाद का सफाया हो गया। रामगढ़ में पानी भरने गई युवती की रेप के बाद हत्या। रामगढ़ जिले के गोला प्रखंड के बरलंगा थाना क्षेत्र में उन्नीस वर्षीय युवती की रेप के बाद हत्या का मामला सामने आया है। घटना शुक्रवार देर रात की है। घटना का खुलासा शुक्रवार को तब हुआ जब युवती के परिजन उसे खोजने निकले। युवती का शव बगल के टेंट हाउस गोदाम में दुपट्टे से लटका मिला। बता दें, पड़ोस के प्रत्यक्षदर्शी बच्चे ने बताया कि टेंट हाउस चलाने वाले संतोष महतो पीड़िता को जबरन खींचकर गोदाम के अंदर ले गया। अर्जुन मुंडा ऐतिहासिक मेगालिथ साइट चोका हातू के संरक्षण व विकास कार्य का करेंगे शिलान्यास। Jharkhand के Ranchi जिले के सोनाहातू प्रखंड के ऐतिहासिक मेगालिथ साइट चोका हातू के संरक्षण एवं विकास कार्य का शिलान्यास 12 मार्च को किया जाएगा। बता दें, केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा इसका शिलान्यास करेंगे। इस अवसर पर राज्य के अनुसूचित जाति, जनजाति, अल्पसंख्यक, पिछड़ा वर्ग एवं कल्याण मंत्री चंपई सोरेन, Ranchi से बीजेपी के सांसद संजय सेठ मौजूद रहेंगे। तेली जाति को एसटी का दर्जा देने की बढ़ी मांग, 100 किलोमीटर तक बनाया मानव श्रृंखला। छोटा नागपुरिया तेली जाति को अनुसूचित जनजाति का दर्जा और खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू करने की मांग को लेकर तेली जाति के लोग अब आंदोलन में उतर आए हैं। Jharkhand राज्य में लगातार सरकारों द्वारा इस जाति को छले जाने का आरोप लगाते हुए समुदाय के आक्रोशित लोगों ने शुक्रवार को गुमला से लेकर Ranchi तक 100 किलोमीटर की दूरी तक मानव श्रृंखला बनाए, साथ ही सरकार तक अपनी बातों को पहुंचाने का काम किया।
सीबीएसई दसवीं बारहवीं बोर्ड टर्म टू परीक्षा 26 अप्रैल से होगी शुरुआत। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने इस बार की दसवीं और बारहवीं बोर्ड की टर्म टू की परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर दिया है। बोर्ड ने बताया है कि ये परीक्षाएं 26 अप्रैल से शुरू होगी। बता दें, कोरोना महामारी की वजह से इस बार बोर्ड की परीक्षाएं दो टर्म में ली जा रही है। पिछली ही साल सीबीएसई ने 2022 की बोर्ड परीक्षाओं को दो बार में कराने की घोषणा की थी। पहले टर्म की परीक्षा कराई जा चुकी है, वहीं अब दूसरे टर्म की परीक्षा दोनों बोर्ड दसवीं और बारहवीं के लिए 26 अप्रैल से शुरू की जाएगी। बोर्ड ने टर्म टू परीक्षा के लिए डेट शीट जारी करते हुए शुक्रवार को कहा कि यह ध्यान में रखते हुए कि स्कूल महामारी के कारण बंद थे, उसने दो परीक्षाओं के बीच काफ़ी अंतर दिया है। बोर्ड की ओर से कहा गया है कि डेट शीट तैयार करते समय जेईई मेंस सहित अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं को भी ध्यान में रखा गया है। छठी जेपीएससी का संशोधित रिजल्ट जारी। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने छठी जेपीएससी का संशोधित रिजल्ट शुक्रवार को जारी कर दिया है। 326 अभ्यर्थियों के रिजल्ट जारी किए गए हैं। इसमें करीब 60 अभ्यर्थी ऐसे हैं जो पहली बार इसमें शामिल हुए हैं, जबकि पिछले रिजल्ट से 60 अभ्यर्थी जो अधिकारी बन गए थे वे मेरिट लिस्ट से बाहर हो गए हैं। अब उनकी सेवा समाप्त करने के लिए जेपीएससी कार्मिक विभाग को अनुशंसा करेगा, जिसके बाद उन्हें सेवा से हटाया जाएगा। आयोग ने हाई कोर्ट के निर्देश के बाद छठी जेपीएससी का संशोधित रिजल्ट जारी किया है। राज्यपाल और मुख्यमंत्री को हड़ताल की अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ ने दी जानकारी। Jharkhand राज्य अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ ने 28 और 29 मार्च को दो दिवसीय राष्ट्रव्यापी हड़ताल की जानकारी शुक्रवार को राज्यपाल और मुख्यमंत्री सहित अधिकारियों को दी। यह हड़ताल अखिल भारतीय राज्य सरकारी महासंघ के बैनर तले किया जाएगा। अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ के राज्य अध्यक्ष नवीन चौधरी और महामंत्री रामाधार शर्मा ने कहा कि कर्मचारियों की प्रमुख एवं ज्वलंत मांगों को लेकर केंद्र और राज्य सरकार को बार बार ध्यान आकृष्ट कराया जाता रहा है, लेकिन सरकारों ने इसे नज़रअंदाज किया है। राष्ट्रीय लोक अदालत आज। सिविल कोर्ट एवं समाहरणालय में शनिवार को आयोजित राष्ट्रीय लोक अदालत में मामलों के निष्पादन के लिए उनहत्तर बेंचों का गठन किया गया है। इसमें उनचास बेंच न्यायिक दंडाधिकारियों के लिए एवं बीस बेंच कार्यपालक दंडाधिकारियों के लिए है। डालसा सचिव कमाल कुमारी ने जानकारी दी है कि पच्चीस हजार पक्षकारों को नोटिस भेजा गया है। केंद्र को भू ड्रोन सर्वे पर राज्य में रोक, सीएम Hemant. मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने कहा है कि केंद्र की स्वामित्व योजना को राज्य में फिलहाल रोक दिया गया है। पूरी समीक्षा के बाद सरकार इस पर आगे निर्णय लेगी। मुख्यमंत्री शुक्रवार को विधानसभा में भाकपा माले के विधायक विनोद कुमार सिंह के तारांकित प्रश्न का जवाब दे रहे थे। बता दें कि यह योजना 2020 में लागू की गई थी।
स्थानीय नीति को लेकर चर्चा हुई। स्थानीय नीति एवं नियोजन नीति के मुद्दे पर शुक्रवार को कचहरी रोड स्थित एक होटल में आदिवासी मूलवासी संयुक्त मोर्चा की बैठक हुई। बैठक में स्थानीय नीति को लेकर चर्चा हुई और यह तय किया गया कि इससे संबंधित प्रतिवेदन सरकार को दिया जाएगा। इसको लेकर 13 मार्च को बिहार क्लब में फिर से बैठक होगी। बैठक में डॉक्टर कर्मा उरांव उपस्थित थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.